दोस्तों हाफ developer channel में आपका स्वागत है ये वीडियो बहुत ही interesting होने वाला है क्योंकि आज से हम एक series start करने वाले हैं जिसमें हम एक e-commerce website बनाएंगे जो की बिल्कुल ही Amazon की तरह दिखेगी तो आप देख सकते हैं ये website जो है वो हम develop करने वाले हैं इस पूरी series को लेकर और ये video especially उन लोगों के लिए हैं दोस्तों जो लोग अपना business जो है वो online ले जाना चाहते हैं मतलब आज कल जो है वो सब कुछ online ही होता है सभी को पता है ऐसे में कई ऐसे लोग है जो अपना business जो है वो locally चलाते हैं तो वो अगर उनको online ले जाना चाहेंगे तो उनको एक इसी तरह की website की जरूरत होगी तो इसी लिए मैंने जो है इस series को बनाया है तो यहां पर एक एक करके videos आएंगे जिससे आप पूरा ही सीख पाएंगे बहुत ही आसानी से और इस video को अगर आप follow कर लेते हैं यानि कि इस पूरी series को तो आप end of the day जो है वो इसी तरह की website जो है वो बना पाएंगे तो यहां पर मैं आपको website का थोड़ा overview दे देता हूं यह website रहेगी बिलकुल Amazon के जैसी ही यहां पर हमारा जो है वो logo यहां फिर title आप जो भी देना चाहों वो आएगा यहां पर search कर सकता है जैसे Amazon में है वैसे क्या वैसा ही website design जो है वो बनाया गया है यहां पर सा हमारा मेन इमेज रहेगा जहां पर आप चेंज कर पाएंगे जब भी कोई सेल वगेरा चलता है इसको basically hero image कहा जाता है hero section और उसके नीचे ही यहां पर best seller कहा जाएगा जो भी आपके product ज्यादा सेल होते हैं वो यहां पर listed हो जाएंगे हाला कि हमने यहां पर इतने सारे product नही सेल चल रहे होंगे वह यहां पर दिखेंगे उसी के नीचे आपको feature product मिल जाएंगे उसके नीचे भी आप यहां पर कई सारे section बना सकते हैं और नीचे आएंगे footer पर तो यहां पर आपको about us यानि कि आपके इस shop के बारे में बताना इस e-commerce website के बारे में बताना है और यहां पर description डाल देना होगा उसके बाद यहां पर legal pages आ जाएंगे जैसे कि about us, contact us, privacy, terms और यह सब pages आप यहां पर देख पाएंगे साथ ही में यहां पर नए नए जो भी product आते हैं उसको भी यहां पर link किया गया है और अगर यहां पर हम किसी भी product पर जाते हैं तो उसका product page कुछ इस तरह से दिखने वाला है आप देखेंगे यहां पर जैसे आप over करते हैं तो पूरा image भी इस तरह से आता है यहां पर आपको title मिल जाएगा इसकी price यहां पर कौन सा size का आपको लेना है वो आएगा उसके बाद यहां से add to cart राइट यहां पर नीचे आपको description मिल जाएगा कौन से कपड़े में बना हुआ है cotton का है कौन सी sleeve है और यह printed है वगेरा वगेरा और यहां पर additional information में कौन-कौन से size में available है यह दिख जाएगा यहां पर review का भी है जहां से आप review भी दे सकते है मतलब user जो है यहां पर review भी कर सकता है product को जैसे हम यहां पर cart पे enter करते हैं तो आपको इस तरह का जो है वो interface मिलेगा यहां से आप direct view cart पे जा सकते हो otherwise यहां पर आपको basket में जो है वो one tick आ जाता है अब यहीं से आप जो है वो check out कर सकते हो otherwise यहां पर view cart पे जा सकते हो अब view cart में यहां पर आपको मिल जाएगा अगर आप इसकी quantity बढ़ा देंगे तो आप यहां से दो कर सकते हैं यहां फिर एक रहने दे सकते हैं अब आपको यहां से proceed to check out पे जाना है अब यहां प जाते हैं तो वो भी payment डाल सकते हैं online के लिए ठीक है तो उसमें हम रेजर पे को add करेंगे और यहां पर आपको अपना address वगएरा फिल कर देना है जिस address पर आपकी यह delivery आने वाली है उसके बाद आपको यहां पर simply place order पर क्लिक कर देना है और यह order चला जाएगा हमें यानि कि backend में हमको ही मिलने वाला ही यह order और यहां पर आपको detail मिल जाएगे कि आपने क्या purchase किया है order प्रेस करने के बाद जब आप यहां पर dashboard पर आपने आएंगे यहां पर आपको एक order जो है वो दिखाए देगा तो यहां पर आप देखेंगे जितने भी आपको order मिलेंगे वो इसका है और कहां पे हमको इसे send करना है जैसे ही आप इसको shift करतेते हैं आप यहां से उसका status change कर सकते है जैसे कि अभी यहां पर complete हो चुका है और यहां से हम choose action पर कर सकते हैं जैसे invoice भी देना तो जैसे आप यहां पर upload करेंगे उसको email चला जाएगा और उस product का जो order होगा उसका status भी change हो जाएगा जैसे हमें Amazon से order आता है तो status change होता रहता है कि पहले ship में है फिर process में है dispatch हो गया है वगरा वगरा तो इस तरह से आप जो है इस order को complete कर सकेंगे अगर वापस हम यहाँ पर आएंगे order पर तो यहाँ पर आप देख सकते है status जो है वो completed आ चुका है मतलब इस order को आपने complete कर लिया आपको जो है वो पैसे मिल गए होंगे shipping के जरीए तो आप अगर cash on delivery रखते हैं तो आपको पैसे जो है वो manually मिलेंगे अगर online रखते हैं तो सीरीज में आप जुड़े रहें चाहे आपके पास product हो या ना हो अगर product नहीं भी है तो भी मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिससे आप बिना product के भी काफी सारी earning कर पाएंगे तो इस series से जुड़े रहने के लिए आपको बस इस channel को subscribe करना है और इस series में कई सा बनानी है अगर आप के पास कोई भी product नहीं है तो भी मैं आपको इस series में एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप online चीजे बेच सकेंगे बिना कोई मेहनत किये जी हां आपको कुछ भी invest नहीं करना रहेगा आपको बस एक website बनानी रहेगी इस तरह की आपको product भी मिल जाएं आपको देखने को मिल जाएं वो भी सबसे पहले तो इस series में ये video जो था वो हमारा इंट्रो वीडियो है आगे के video में हम पूरा जो है वो एक एक करके जानेंगे तो इस video में बस इतना ही मिलते हैं अपने अगले video में जैहें